हेलो एवरीवन, तो आज की क्लास में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं SSC के एग्ज़ाम में आए हुए कुछ रेशियो एंड प्रोपोर्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि SSC MTS 5 अक्टूबर 2017 में यहाँ पर ये पूछा गया है, शिफ्ट वन में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा गया है। तो क्वेश्चन में ये कहा गया है कि ये क्वेश्चन मैं एक बार पढ़ देता हूँ पूरा, कि 25 वर्ष पहले ए और बी की आयु का जो अनुपात है वो थ्री रेशियो एट है यहाँ पे, और उनकी वर्तमान आयु का जो अनुपात दिया गया है यानी जो रेशियो गिवन है वो एट रेशियो थर्टीन है। तो यहाँ पे बताना है बी की वर्तमान आयु वर्षों में क्या होगी, ठीक है। तो अगर यहाँ पर एग्जाम के अकॉर्डिंग अगर हम लोग कर रहे होंगे तो इसको विद इन सेकेंड करेंगे, मुश्किल से दो से या फिर तीन सेकंड के अंदर इस टाइप के क्वेश्चन को। तो अगर यहाँ पे अगर मान लो हम लोगों को लगाना रहेगा एग्जाम में तो क्या करेंगे, देखेंगे कि यहाँ पर अनुपात जो दिया गया है, वर्तमान आयु का अनुपात क्या है, ये एट रेशियो थर्टीन दिया गया है। तो यहाँ पे पूछा, इसका मतलब ये होगा ये ए का रेशियो होगा और ये बी का रेशियो होगा जो थर्टीन दिया गया है। तो इसका मतलब जो आंसर जो आएगा वो हमारा किसका मल्टीपल होगा, थर्टीन का मल्टीपल होगा, क्योंकि बी जो है वो बी का जो रेशियो वो कितना थर्टीन, इसका मतलब जो आंसर होगा वो किसका मल्टीपल होगा, वो यहाँ पर जो आंसर होगा वो हमारा मल्टीपल होगा थर्टीन का मल्टीपल होगा। तो यहाँ पे थर्टीन का मल्टीपल चेक करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं कि फिफ्टीन नहीं, थर्टी, थर्टीन का मल्टीपल नहीं, इसी तरीके से फोर्टी भी थर्टीन का मल्टी, मल्टीपल नहीं है और फिफ्टी भी हमारा थर्टीन का मल्टीपल नहीं, और जो राइट ऑप्शन है वो हमारा सिक्सटी फाइव यहाँ पर राइट ऑप्शन हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अब इसका देख लेते हैं, इसका जो हमारा ट्रेडिशनल मेथड है, सबसे जो पुराना मेथड जो है वो किस तरीके से हम यहाँ पे करेंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं, जैसे मान लेते हैं उनकी जो प्रेजेंट एज है ए और बी की, वो कितनी मान लेते हैं कि वो एक्स होगी और वाई होगी, ठीक है। इनकी जो प्रेजेंट एज है वो हमने यहाँ पे कंसिडर कर लिया कि एक ए की यहाँ पर कितनी है एक्स है और बी की यहाँ पर कितनी है वाई है। तो अब यहाँ पर ये देख सकते हैं कि एक्स और वाई का जो रेशियो दिया गया, प्रेजेंट एज का रेशियो यहाँ पर कितना है, देखो उनकी वर्तमान आयु का अनुपात कितना दिया गया, जो एज का रेशियो है वो एट रेशियो कितना यहाँ पे गिवन है, यहाँ पे थर्टीन गिवन है ये। और ये कहा गया कि 25 वर्ष पहले ए और बी की जो आयु का अनुपात है वो कितना थ्री रेशियो एट, इसका मतलब 25 वर्ष पहले, तो यहाँ से भी एक इक्वेशन हमारी बन जाएगी इस तरीके से कि 25 वर्ष पहले, तो इसका मतलब अगर प्रेजेंट एज है तो 25 वर्ष पहले कितनी होगी एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव। इसी तरीके से यहाँ पर हम भी देखेंगे कि वाई की जो प्रेजेंट एज है, अभी तो वाई, बी की जो प्रेजेंट एज है वो हमारी वाई है, तो 25 वर्ष पहले कितनी होगी, यानी माइनस का यहाँ पर भी हमारा 25 हो जाएगा, यानी 25, तो एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव और वाई माइनस ट्वेंटी फाइव, तो 25 वर्ष पहले इनकी एज का रेशियो यहाँ पर देख रहे हैं कितना है थ्री रेशियो एट, तो यहाँ पर थ्री रेशियो एट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में हम क्या करेंगे, इन दोनों की क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कराएंगे, यहाँ से एक इक्वेशन बनेगी और यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू को हम पुट कर सकते हैं, एक्स और वाई की वैल्यू को यहाँ से पुट करके इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इतना एग्जाम में वहाँ पे नहीं करना है, वह इस टाइप का अगर क्वेश्चन आता है हमारा कोई भी एग्जाम में तो वहाँ पर क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, देखना है हमें पूछा क्या गया है। अगर यहीं पर पूछा गया होता कि जैसे कि बताइए कि बी का यहाँ पर, अ, पूछते, मतलब इसमें ये क्वेश्चन ये रहता है कि बी की प्रेजेंट एज कितनी है, यानी बी की अगर वर्तमान आयु पूछी गई होती तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं कि बी की, अ, प्रेजेंट एज कितनी हो जाएगी, तो हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम देखते हैं कि एट का मल्टीपल कितना है, क्योंकि ये एट का रेशियो, एट जो है वो एक ए का रेशियो यहाँ पे गिवन है और ये थर्टीन जो था ये बी का था। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि ये वाला ऑप्शन नहीं होता, ये वाला ऑप्शन नहीं होता और ये भी नहीं होता, और यहाँ पे जो राइट ऑप्शन था वो हमारा फोर्टी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस टाइप के क्वेश्चन को वहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो thanks for watching my video.